कॉन्सेप्ट क्या है सर? xbrl, ये न्यू ये न्यू यूनिट ही है तो मैं न्यू ही कहूँगा। इसका मतलब क्या होता है, देखो मीन कहता है, मीन आपका extensible extensible business reporting language, यानी काइंड ऑफ टैली है। टैली क्या है हमारा, एक सॉफ्टवेयर है। तो टैली सॉफ्टवेयर कौन सा है जिसके अंदर हम क्या करेंगे, अकाउंटिंग करेंगे। अब टैली के अंदर हम और कोई काम तो कर नहीं सकते। अब मैं बोलूं टैली के अंदर जाओ आप पेंटिंग करो, टैली के अंदर जाओ गाने चलाओ, तो ये पॉसिबल नहीं है। टैली किस लिए बना है, अकाउंटिंग के लिए। जैसे मेरे सामने आप ये देखो, बड़ी सिंपल सी बात करता हूं, ये आपके सामने स्लाइड वगैरह मैंने बना के लगाया है, तो ये मैंने पीपीटी पे बनाया है, तो क्योंकि यहां हो सकता है। अगर मैं आपको दूं कुछ डेटा नंबर डालने के लिए, तो उस नंबर के लिए आप कंप्यूटर में क्या इस्तेमाल करोगे, एक्सेल इस्तेमाल करोगे। सेम ऐसे कोई लेटर टाइप करने के दूं तो आप क्या इस्तेमाल करोगे कंप्यूटर में, तो वेरी सिंपल वर्ड इस्तेमाल करेंगे कोई लेटर वगैरह टाइप करने के लिए। यानी किसी काम को करने के लिए जो बेस्ट चीज है वो करेंगे। ऐसे ही बैलेंस शीट को बनाने के लिए सबसे बेस्ट, बैलेंस शीट को बनाने के लिए सबसे बेस्ट xbrl यानी extensible business reporting language software माना जाता है। इससे जितने भी रिपोर्ट्स निकलते हैं ना, वो वेरी हाई एक्यूरेट निकलता है और बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट और समझने में आ जाता है। जैसे टैली छोटे व्यापार के लिए है, बड़े व्यापार वाले ये सॉफ्टवेयर यूज करते हैं बैलेंस शीट को बनाने के लिए। तो सर ये है क्या, बेसिकली बैलेंस शीट बनाने वाला एक सॉफ्टवेयर है जहां पे हमें सारी जानकारी बहुत आसानी से मिल जाता है। क्या कहता है, इट इज अ फॉर्मेट, ये एक फॉर्मेट है which is following world wide, पूरे वर्ल्ड में यूज हो रहा है। Presentation of the financial statement. What is the financial statement? Balance sheet. Balance sheet को अच्छे तरीके से प्रेजेंट करने का एक ये तरीका है, दैट इज हमारा क्या है, xbrl। इसका शॉर्ट फॉर्म क्या है, फुल फॉर्म क्या है, एक्सटेंसिबल बिजनेस रिपोर्टिंग लैंग्वेज। ठीक है, कहता है the financial statement of the best read and present xbrl format. इस फॉर्मेट में फाइनेंशियल स्टेटमेंट को सबसे बेस्ट तरीके से पढ़ा जा सकता है। तो पहले तो ये समझ में आया कि हमारा है क्या xbrl, एक सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर हमें क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएंगे। सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता क्या है, balance sheet, profit and loss, cash flow statement, ratio analysis, ये सभी को मिला दे तो इसको क्या बोल, नोट्स टू अकाउंट्स, इन चारों पांचों चीजों को मिला दे तो इसको क्या बोला जाता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट। चलिए सर आगे देखते हैं एप्लीकेबिलिटी। भैया किस किस कंपनी के ऊपर ये अप्लाई होगा, किस कंपनी को इस सॉफ्टवेयर में अकाउंटिंग करना है, क्या सभी कंपनी को करना है क्या इस सॉफ्टवेयर में अकाउंटिंग? नहीं भाई नहीं। कहता है all listed company in the India, जितने भी इंडिया के शेयर मार्केट के अंदर स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है, देयर सब्सिडरी, चाहे वो चाहे उसके सब्सिडरी, इन सभी के ऊपर लगेगा ये रूल। उसको टैली वैली वाली बैलेंस शीट नहीं देखेंगे, उसको किसमें बनाना पड़ेगा, बैलेंस शीट का फॉर्मेट जो करना पड़ेगा xbrl में। ऑल कंपनी हैविंग, सभी कंपनी जिसका पेड अप कैपिटल कितना हो, 25 करोड़ है। अगर आपने एक बिजनेस बनाया और आपका शेयर कैपिटल 25 करोड़ रुपए का है तो मैं बोलूँगा आपको अब बैलेंस शीट साधारण तरीके से नहीं बनाना, ऐसे बनाओ जो कि लोगों को आसानी में समझ में आए और आप अपनी कंपनी में कौन सा सॉफ्टवेयर यूज कर लो एक तरीके से xbrl का। कहता है या फिर आपके कंपनी का टर्नओवर कितना हो जाए, 100 करोड़ का। अगर आपका सेल्स 100 करोड़ है तब भी आपको यही फॉर्मेट फॉलो करना पड़ेगा। All company who are required to following Ind AS. Ind AS आपको पता होना चाहिए कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, जैसे कि हमने कैश फ्लो पढ़ा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 3, ऐसे ही हमने पढ़ा एमेलगमेशन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 14, ऐसे पढ़ा ईपीएस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 20, लेकिन ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंडिया से लगभग लगभग खत्म होने जा रहा है और इसकी जगह पे क्या लेके आ गए वो इंड एएस। इंड एएस उन कंपनी के ऊपर लगाया गया है जो कि बहुत बड़ी कंपनी है, जैसे कि लिस्टेड कंपनी। तो लॉ ने कहा कि जो भी इंड एएस अप्लाई कर रहा होगा या जिस कंपनी के ऊपर इंड एएस अप्लाई हो रहा है प्रेजेंट में, उसको भी अपना फाइनेंशियल रिपोर्टिंग किसमें बनाना पड़ेगा, xbrl के हिसाब से। क्लियर है आपको? चलिए सर, अब किस किस के ऊपर अप्लाई नहीं होगा, किसको X B, xbrl में नहीं करना, तो सबसे पहले एनबीएफसी, आपका नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, जैसे कि आपका बजाज कैपिटल। बजाज कैपिटल मतलब आपने बजाज से कभी फाइनेंस कराया होगा लाइफ में कुछ ना कुछ, या फिर आपके जो छोटे-छोटे कंपनी फाइनेंस करती है उसे क्या बोला जाता है, एनबीएफसी, जिसका काम है छोटे-छोटे माइक्रो लोन देना। इसके बाद power sector company, Tata company, बिजली बिल जो आ रहा है आपके घर पे, जो भी कंपनी है, इलेक्ट्रिसिटी कंपनी के अपने अलग कानून होते हैं, अपने अलग बैलेंस शीट के फॉर्मेट होते हैं, तो उनका अलग लॉ के अंदर रखा गया। तो बोला भैया तुम भी xbrl में नहीं आओगे, तुम साधारण व्यक्ति नहीं हो। इंश्योरेंस कंपनी, इस पे आईआरडीए का आपने सुना होगा नाम, आईआरडीए का इसके ऊपर सारा रूल फॉलो होता है। आईआरडीए बोलता है हमारे हिसाब से आपको बैलेंस शीट बनाना है, तो इसलिए इंश्योरेंस कंपनी को भी बोला आपको नहीं बनाना। और कौन सर, बैंकिंग, बैंकिंग कंपनी का भी सब कुछ सिस्टम अलग होता है और सारे रूल आरबीआई एक्ट के हिसाब से चलता है उसका, तो उसको भी बोला गया आपके ऊपर भी xbrl अप्लाई नहीं होगा। तो हमने क्या क्या देखा सर इसके अंदर, सबसे पहले xbrl है क्या, उसके बाद आपका किस कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल है, फिर किस कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। मैं यहाँ पे बहुत शॉर्ट समरी में लिख रहा हूँ, 10 ईयर के अंदर डिटेल में दिया है, तो आपको एग्जाम में अगर 10 नंबर का क्वेश्चन आएगा तो ऐसे ऐसे लिखोगे तो नहीं होगा, आपको थोड़ा सा वहाँ पे डिटेलिंग में लिखना पड़ेगा और उसे आप पढ़ के लिखिएगा वहाँ पे, ठीक है। बेनिफिट क्या मिलेगा, ease of comparability. Ease of comparativity मतलब सर नहीं समझा मैं।
ईज ऑफ कंपेरेटिबिलिटी का मतलब आप कंपेयर कर सकते हो 2010 के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को 2011 के फाइनेंशियल स्टेटमेंट से आप इजीली क्या कर सकते हो, आपस में कंपैरिजन कर सकते हो। टैली के अंदर ये चीजें पॉसिबल नहीं हो पाती जल्दी से, इसके अंदर बड़े आसानी से कंपैरिजन, रेशो कंपैरिजन सारी चीजें कर सकते हैं। ट्रांसपेरेंसी, इसके अंदर फ्रॉड होने के चांसेस कम होते हैं आपके, क्योंकि कई बार कुछ ऐसे रिस्ट्रिक्शन, ऐसे पासवर्ड, ऐसे कीज लगाए जाते हैं जो कि लोग बाग इसमें एंट्री को चेंज नहीं कर सकते। इसके बाद वेरी यूजर रेगुलर, आपका रेगुलर, आपका वेरी यूजफुल टू रेगुलर, आप रेगुलर जब यूज करोगे, क्योंकि ये इसलिए लाया गया, इसलिए अप्लाई किया गया क्योंकि क्या हो, ये सिंपल, और गवर्नमेंट चाहती है कि सभी कंपनी एक ही सॉफ्टवेयर यूज करे। मान लेते हैं इनकम टैक्स में तो आर्ट्स वाले पहुँच जाते हैं, ग्रेजुएशन करा, सीजीएल का पेपर दिया, कुछ पता नहीं है, डेबिट क्रेडिट, और पहुँच जाते हैं इनकम टैक्स ऑफिसर बनने के लिए। और इनकम टैक्स ऑफिसर बन गए, किसी कंपनी में चले जाएँगे, बोलेंगे दिखा भाई बैलेंस शीट। बैलेंस शीट भाई जिंदगी में उसने नाम नहीं सुना होगा, बस सुन लिया होगा ट्रेनिंग में कि ये चीज बैलेंस शीट होती है, कंपनी में दिखा बैलेंस शीट, कंपनी वाले दिखा देते हैं बैलेंस शीट, बस वो बोलता है पता नहीं, समझ में नहीं आ रहा, ऑफिस आ जाना, यही बोलेंगे। क्योंकि बहुत सारे ऐसे हैं केसेस, उनसे वो कई बार तो ऐसे भी क्वेश्चन सुनने में आया है, एक इनकम टैक्स ऑफिसर आया और बोला बैलेंस शीट में क्लोजिंग स्टॉक और ट्रेडिंग दोनों जगह दिखा रहे हो तुम, गलत है तुम्हारा, दो जगह एक ही अमाउंट कैसे आ सकता है, ये ये गलती कर रहे हो तुम अपने, भाई आर्ट्स के बंदे हो, तुम्हें समझना चाहिए कि इतनी ज्यादा बहस नहीं करनी चाहिए अकाउंटेंट वालों से। तो भाई सीधी सी बात है, इसलिए गवर्नमेंट चाहती है कि एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया जाए जिससे कि वहाँ के जो ट्रेनिंग ऑफिसर हैं उनको यही सॉफ्टवेयर सिखाएँगे, ताकि ये काम करने जाएँगे ऑफिस में तो वो पहचान जाएँगे कि यहाँ पे यहाँ पे ये चीजें होने वाला है। इजी ऑफ फ्रॉड, आपका डिटेक्शन, मतलब जो भी आपका फ्रॉड होता है उसका इजीली डिटेक्शन हो सकता है, मतलब जो भी चोरी हुआ जल्दी से जल्दी ढूंढा जा सकता है। Helpful analysis of the data, data को एनालिसिस करने में। तो ये क्या था हमारा xbrl।